दोस्तों जो हम डिस्कस करने वाले हैं 24 x 44 का हाउश प्लान की जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे और यही मैंने थमनेल भी आपको दिया था हमारे एक पेड यूजर है उनके कहने पर इस मॉडल को डेजाइन किया है उनकी रिक्वार्मेंट थी उनके अकॉर्डिंग गर का लोग है वो भी आपको देखने को मिलेगा और लो बजट भी हाउश है अगर आप इस घर को बेतरीन दरीके से बनवाएंगे तो कम पैसो में एक अच्छा सा 24 x 44 फट में हाउश प्लान बन जाएगा तो इसी मॉडल को डिसकस करेंगे तो बने शूडम लगातार मैं अगर आपने चैनल इसमाल आप इसमाल होस प्लान अगर आपने भी सिber को सब्काइब नहीं किया है तो जरूर करनें इस और आने वाले सब ही वीडियो अप लगा तार देख सके हैं पर दोस्तों आपको लगातार अपडेटिड वीडियो मिलते हैं नए-ने मॉडल से मिलते हैं जो आप देख कर बर्वा सकते हैं इसी प्लान को डिसकस करेंगे तो चलो पूरा प्लान डिसकस कर लेते हैं तो सबसे पहले मैं से आपको जूम करके दिखाना चाहूंगा जिससे आ आप तौल के करम बात करें तो यह आप कंफर्म नहीं कर पाएंगे क्योंगे यह जब प्योपी का जो डिजाइनर होता है प्योपी से जो चीजें बनाई जाती है जो मिस्त्री हो तो वो आपका बना रही है हलाकि यह जो कर्ब टैप की बीम है और यही आपके घर को एक नया फ्लोर यहां से इंडी कर पाएंगे क्योंगे यहां पर यह पोर्च टाइप कर डिजाइन अगर आप कार पार्किंग भी करना चाहते हैं तो यहां पर आसानी से कार पार्किंग होगी और साइड में आपका यह ग्रीन अडिया या ओपन स्पेश देखने को मिलता है तो यह जो height है ये लगबग 18 feet दोस्तों है 18 feet में क्योंकि पहला floor जो मैंने create कि है 10 feet में उचाईवे linter पड़ा हुआ है जो roof बना हुआ है इसका 10 feet का और second floor है तो जो ये आपका plur आपको देखने को मिल रहा है ये दोनो इन plur's की height लगबग 18 feet है क्योंकि एक 7 plur बने कि दोनों floor को covered करेगा इसके बाद आप हम बात करेंगे इसके ground floor की जिससे आप इसका बेतरी सा look देख पाएं तो ये इसका ground floor था कि अब आप बहुत proper से समझ पा रहा होंगे कि यो प्लर बने है एक साथ बने हुए ये main door है ये boundary आपको मैंने कर दिया है आपको door में दिखाऊंगा भी बनेगा इस door से main entry है जहां से आप अंदर जाएंगे और ये एक window है जो की kitchen area आपको देखने को मिलता है इसलिए यहाँ पर मैं विंडो दिया इस प्रॉपर ventilation हो सके इस door से आप entry करेंगे गैलरी के माददा मेंश आ जाते हैं आप living hall में बड़ा सा आपको hall मिलता ये देखे है पूरा और इस के इस corner भाई ये latent बात का मेरी area covered किया इस corner पर आपको बड़ा सा bedroom देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपकी stairs है जो की आप इधर से चलना start करेंगे turn होकर आते हैं और यहाँ पर उपर चले जाते हैं उसी के side में मैंने window दिया है ventilation के लिए door है bedroom के लिए और ये आपका kitchen है जो की आफरेंट में मैंने window दिया ventilation के लिए तो 24 पाई 24 फिट में आपको दो bedroom ground floor पर एक latent bath और kitchen बड़ा सा open space या जिसे बोल सकते लॉन आपको बोल सकते हैं आपका ये living area आप देखने को मिलता है ये stairs है तो ये पूरा ground floor की बात हो गई इसका नाप तौल वगएरा मैंने सारा डेटेल अपना customer जो भी हमारे थे उनको दे दिया है अब इसके face floor के करम बात करें तो ये इसक आप उपर आएंगे तो वही देखिए ये kitchen जो आपका latent बात था वही shame है ये वाले bedroom भी वही shame है सिर्फ आपका जो kitchen वाला area था इसको मैंने remove करके एक बड़ा सा bedroom यहाँ पर create कर दिया है और जो आपका guest room था वह similar है बस ये kitchen वाला area हटा कर और जो बाहर तक पूरा area covered कर दिय तो एक बड़ा सा आपको bedroom मिल जाता है master bedroom जी से बोल सकते हैं तो first floor पर आपको तीन bedroom latent बात मिल जाता है kitchen यहाँ से हटा दिया गया है और यह आपका living area था वह आपका पूरा वैसा ही बना रहता है इसके बाद आप आगे आते हैं तो आगे आने पर यह जो मैंने balcony निकाली है यह देखें तो round color की balcony है इसके बाद फिर आपका rectangular balcony इसको आप ध्यान से देखें जाप front से आप देखेंगे तो यह वाला rectangular part है यह वाला round color का है जिससे आपको घर को एक बेतरी सा look देखने को बलता है इस बज़ए से मैंने round किया है और इस side से देखें तो यह जो plus थे इस प तो last floor पर कुछ भी design नहीं किया है मैंने चारों तरफ 3.5 फिट का boundary और इस यह जो beam वाला area था front का elevation था इसको covered किया है beam डाल कर और उसमें थोड़ा P.O.P कर designing करके side वाला same area है और यह आप जो देख रहे है गुम्टी है जो stairs आपकी आई उसको ढखने के लिए तो overall यह पूर 24 फिट में एक बेदरी सार डेजाइन आपको देखने को मिल जाता है overall पूरा detail तो यह पूरा model था 24 फिट में कैसा लागा मैं जरूर बताएं अगर आप ऐसे model बनवाना चाहते हैं तो आप हमें contact कर सकते हैं description में हमारा number है लेकिन वो हमारी paid service है कि फिले paid user ही contact करें वापर 50% payment आपको advance देना होता है अगर इसके cost की बात करें तो इसको find out करने के लिए आप हमारे application को download कर सकते है link description में है या play store पर जाईएगा वहाँ पर small house search करिएगा आपको application मिलेगा और उससे download करिएगा जिससे आप इस घर का पूरा overall estimate निकाल पाएगे तो इस video को share करें अगर आप कोई वीडियो पसंद आया है model पसंद आया था तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें साथ साथ वीडियो को share कर दें thanks watching